हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर से आपका वेलकम है जेनेटिक्स की क्लास में। और हमारा डीएनए रिप्लिकेशन पिछली क्लास में पूरा हुआ था और आज मैं आरएनए का फॉर्मेशन, जिसको बोलते हैं आरएनए ट्रांसक्रिप्शन, ठीक है, ट्रांसक्रिप्शन के बारे में आपको मैं बताऊंगा, समझ रहे हैं? तो पहले हम लोग हेडिंग देते हैं। हेडिंग है अपना क्या? ट्रांसक्रिप्शन। ट्रांसक्रिप्शन, ये देख लो, ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है? ट्रांसक्रिप्शन मतलब होता है, सिंपल सी बात है, आरएनए का बनना, ठीक है, फॉर्मेशन ऑफ आरएनए। तो आरएनए कहाँ बनेगा? आरएनए को बनने के लिए डीएनए का स्ट्रैंड ही यूज किया जाता है, समझ रहे हो? तो डीएनए के स्ट्रैंड पे आरएनए का बनना, इसको हम बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन, ठीक है। तो कैसे डिफाइन करेंगे? The process in which in which a DNA a strand a strand forms RNA RNA is known as transcription. उसको क्या बोलेंगे? इसको ट्रांसक्रिप्शन बोलेंगे, समझ गए? मतलब कि डीएनए का स्ट्रैंड है, देख लो, ये डीएनए का स्ट्रैंड है, ये डीएनए का स्ट्रैंड हुआ है ना। अब डीएनए के स्ट्रैंड पे बेस सीक्वेंस जुड़ा हुआ है, बेस सीक्वेंस जितने भी है, साइटोसिन, गुआनिन, एडेनिन, यूरेसिल, ये सब क्या है, एडेनिन, थाइमिन, सॉरी, ये सभी क्या है, जुड़े हुए हैं, जुड़े हुए हैं। तो अब क्या होगा, एक स्ट्रैंड पे क्या हो जाएगा, आरएनए का सिंथेसिस हो जाएगा। किसी एक स्ट्रैंड पे क्या होगा, आरएनए का सिंथेसिस हो जाएगा। देख लो, आरएनए बन गया, ये आरएनए का क्या हो गया, सिंथेसिस हो गया, समझ रहे हो, ये आरएनए बन गया। अब बनने के बाद में क्या हो गया, ये फिर से ये जहां वर्क करना था साइटोप्लाज्म में चला गया वर्क करने के लिए, ये आरएनए, आरएनए। इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन। ये जो बनने का प्रोसेस है, ये क्या हुआ, यही बच्चों ट्रांसक्रिप्शन है। क्या है? ट्रांसक्रिप्शन, इसी को बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन।
ये ट्रांसक्रिप्शन है, समझ रहे हैं? चलो, ट्रांसक्रिप्शन करते समय कॉम्प्लीमेंट्री वाले, कॉम्प्लीमेंटरिटी वाले रूल को फॉलो किया जाता है, ठीक है। तो क्या लिखेंगे? During transcription, during transcription rule of complementarity is followed, is followed, ठीक है। अब इससे जब रूल ऑफ कॉम्प्लीमेंटरिटी समझना क्या होता है, मतलब कि बिल्कुल डीएनए का जो बेस सीक्वेंस होगा उस बेस के हिसाब से जो कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयर बनना होगा आरएनए में वो जुड़ेगा, बस खाली थाइमिन के जगह पे यूरेसिल आ जाएगा, समझ रहे हो? जैसे मान लो कि डीएनए में एक बेस क्या है, एक बेस के पास साइटोसिन है, तो आरएनए में गुआनिन जुड़ेगा, ठीक है। अब डीएनए में एडेनिन है तो आरएनए में थाइमिन होना चाहिए था, लेकिन थाइमिन के जगह पे क्या रहेगा, यूरेसिल रहेगा, समझ रहे हो? तो ये कॉम्प्लीमेंट्रिटी रूल क्या होना चाहिए, फॉलो होना चाहिए, ठीक है ना, और फॉलो करता है। बात आ रही समझ में? तो इसको क्या बोलते हैं, वो फॉलो किया जाता है। Only, only at the place of, ठीक है ना, at the place of thymine, thymine के प्लेस पे थाइमिन, यूरेसिल is added, uracil क्या होगा, ऐड होगा, यूरेसिल इज एडेड, समझ रहे हो, एडेड होता है। अब देख लो, अब इसमें डीएनए का जो ये, ये, ये जो ट्रांसक्रिप्शन आरएनए का हो रहा है डीएनए के स्टैंड पे, इसमें कौन-कौन सा चीज़ और किस तरीके का डीएनए लगता है, तो उसको पहले हम देखते हैं कि एक यूनिट होता है ट्रांसक्रिप्शन करने का, समझ रहे हो? मतलब डीएनए का वो सेगमेंट जो एक आरएनए को बनाता है, उस सेगमेंट को हम एक ट्रांसक्रिप्शन यूनिट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ट्रांसक्रिप्शन यूनिट, ठीक है। जैसे देख लो, अब मान लो सपोज करो कि ये हमारा डीएनए है, ठीक है ना, ये हम लोग का डीएनए है, फुल लेंथ का डीएनए। तो क्या ये डीएनए जो हुआ, ये जो डीएनए हुआ, क्या पूरा का पूरा ट्रांसक्रिप्शन करेगा, पूरा का पूरा लेंथ आरएनए बनाएगा, कि इसका कुछ ही पार्ट जो है आरएनए बनाएगा, कैसा होगा?
ये डीएनए है, ये क्या है? डीएनए। तो जब ये डीएनए है बच्चों, तो ये डीएनए में क्या हो जाएगा, ये देख रहे हो, इसका कौन सा पार्ट आरएनए बनाएगा? इतना दूर वाला पार्ट कि इतना दूर वाला पार्ट कि इतना दूर वाला कि पूरा पार्ट, कैसे? तो याद रखना डीएनए का सेगमेंट एक बनाता है आरएनए, इतना सेगमेंट फिर इतना सेगमेंट, ये बीच वाला सेगमेंट, बीच वाला सेगमेंट नहीं बनाता है, इतना सेगमेंट। तो जो सेगमेंट बनाता है आरएनए को, उस सेगमेंट को हम बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन यूनिट। इसको क्या बोलते हैं? एक ट्रांसक्रिप्शन क्या बोलते हैं? यूनिट बोलते हैं, ठीक है, ट्रांसक्रिप्शन यूनिट, इसको बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन यूनिट। ये देख लो, ट्रांसक्रिप्शन यूनिट इसको बोलेंगे। ये भी क्या हो जाएगा? ये भी ट्रांसक्रिप्शन यूनिट होगा, ठीक है ना, ट्रांसक्रिप्शन यूनिट। और ये भी एक ट्रांसक्रिप्शन यूनिट है, ट्रांसक्रिप्शन यूनिट ये भी है, समझ रहे हो? तो ट्रांसक्रिप्शन यूनिट किसको बोलेंगे? The segment, segment of DNA which can transcribe, transcribe मतलब जो आरएनए को बना सकता है, ठीक है, जो आरएनए को बना सकता है उसे बोलेंगे can transcribe, which can transcribe a RNA molecule is called as, क्या लिखेंगे इसको? Is called as transcription unit. समझ रहे हो? ट्रांसक्रिप्शन यूनिट इसको बोलते हैं मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है, is called as transcription unit, ठीक है, इसको ट्रांसक्रिप्शन यूनिट अपन बोलते हैं। चलो अब ट्रांसक्रिप्शन यूनिट में क्या होगा भाई? ट्रांसक्रिप्शन यूनिट में क्या क्या प्रेजेंट होता है उसको जरा देख लेते हैं। देख लो, एक ट्रांसक्रिप्शन यूनिट में एक प्रोमोटर साइट प्रेजेंट होगा और फिर स्ट्रक्चरल जीन्स प्रेजेंट होंगे और टर्मिनेटर साइट प्रेजेंट होगा, समझ रहे हो? तो एक ट्रांसक्रिप्शन यूनिट जो होगा, क्या लिखेंगे यहाँ? A transcription unit A transcription unit contains, क्या क्या कंटेन करता है भाई? ए प्रोमोटर साइट, देख लो प्रोमोटर साइट को कंटेन करेगा, प्रोमोटर साइट, और सेकंड स्ट्रक्चरल जीन, समझ रहे हो, स्ट्रक्चरल जीन। स्ट्रक्चरल जीन वन भी हो सकते हैं, वन और टू और मोर भी हो सकते हैं, ठीक है। और थर्ड ए टर्मिनेटर साइट, एक, एक टर्मिनेटर साइट भी इसमें प्रेजेंट होता है, समझ रहे हो। मतलब कि डीएनए का सेगमेंट, ये देख लो, ये डीएनए का सेगमेंट है। अब इस डीएनए के सेगमेंट में क्या करेंगे, ट्रांसक्रिप्शन यूनिट पकड़ना है। तो मान लो कि ये एक यहां से यहां तक ट्रांसक्रिप्शन यूनिट हो गया, समझ रहे हो। तो इस ट्रांसक्रिप्शन यूनिट में एक प्रोमोटर साइट होगा, ये मान लो प्रोमोटर इतना दूर तक का डीएनए का सेगमेंट प्रोमोटर साइट है, समझ रहे हो। और इसके बाद क्या होगा, स्ट्रक्चरल जीन होंगे, ये स्ट्रक्चरल जीन है, जीन ए जीन बी, समझ रहे हो, और जीन सी भी मान लो, जीन सी। और ये एंड जो हुआ ये टर्मिनेटर एंड हुआ, ये क्या हो गया, ये टर्मिनेटर हुआ। तो इसको क्या बोलेंगे, प्रोमोटर। क्या बोलेंगे इसको, प्रोमोटर। डीएनए का ऐसा पार्ट है, किसका पार्ट है, डीएनए का, याद रखना, प्रोमोटर। प्रोमोटर हो गया। प्रोमोटर के बाद क्या हो जाएगा, प्रोमोटर के बाद क्या होगा, स्ट्रक्चरल जीन। और हमेशा याद रखना आरएनए का एक स्टैंड ही क्या करता है, एक स्टैंड ही आरएनए का, डीएनए का एक स्टैंड ही आरएनए का फॉर्मेशन करता है, समझ रहे हो। डीएनए का एक स्टैंड, कौन स्टैंड, याद रखना, एक का डायरेक्शन है क्या, थ्री, समझ रहे हो, एक का डायरेक्शन है थ्री, थ्री डायरेक्शन होगा तो इसका क्या हो जाएगा, फाइव, और फिर इसका क्या होगा, फाइव होगा, तो इसका क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। देख लो ध्यान से, देखो ध्यान से, इसको देखा, देखना है भाई, एकदम आराम से समझने की जरूरत है, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। फिर से बल्कि इसको बना लो तो अच्छा रहेगा। तो अब देखो क्या है, देखो ध्यान से देखो बच्चों, ये डीएनए के स्ट्रैंड है। डीएनए के स्ट्रैंड में से क्या होगा, दो ही स्ट्रैंड, दो स्ट्रैंड में से कोई एक ही स्ट्रैंड ट्रांसक्रिप्शन में भाग लेता है और आरएनए को फॉर्म करता है। कौन सा करेगा भाई, कौन करेगा बताओ? इसमें करेगा एक स्ट्रैंड, जैसे ये थ्री टू फाइव डायरेक्शन वाला है, समझ रहे हो, और ये क्या है, फाइव टू थ्री डायरेक्शन वाला, ठीक है ना। तो थ्री टू फाइव डायरेक्शन वाला देख रहे हैं, थ्री टू क्या है, फाइव है, और ये क्या है, फाइव टू थ्री है। तो यहाँ पे क्या होगा, देखो यहाँ पे डीएनए का ट्रांसक्रिप्शन जो होगा ये किधर से किधर होगा, फाइव टू थ्री डायरेक्शन में एक आरएनए का ट्रांसक्रिप्शन होगा, ऐसे आरएनए बनेगा। ध्यान से, आरएनए कुछ इस तरीके का बनेगा, ये आरएनए बनता चला जा रहा है, देख लो आरएनए बनता चला जा रहा है। इसका मतलब कि डेफिनेटली आरएनए इस स्टैंड पे बना जिसका डायरेक्शन थ्री टू फाइव है। ऐसा है, यहाँ पे क्या हुआ, बना, ठीक है ना। तो इस स्टैंड पे बन रहा है, इस स्टैंड पे बन रहा है, तो ये जो रीजन होगा, ये डीएनए का ये रीजन जो होगा, ये प्रोमोटर रीजन कहलाएगा। मतलब ये जो रीजन है क्या कहलाएगा, प्रोमोटर रीजन। और gene A, gene B, gene C, और ये जो है सो टर्मिनेटर रीजन कहलाएगा, ठीक है। ए, बी और सी, देख रहे हो। तो ये प्रोमोटर है और ये क्या है, टर्मिनेटर है। इसको क्या बोलते हैं, टर्मिनेटर, टर्मिनेटर, समझ गए। और ये सब जो है सो स्ट्रक्चरल जीन है। ए बी सी क्या है, स्ट्रक्चरल जीन, ये स्ट्रक्चरल जीन है, स्ट्रक्चरल जीन्स हैं A B C D, A B C D ये सब क्या है, स्ट्रक्चरल जीन्स प्रेजेंट है इसके ऊपर। बात रहा समझ में। और ये क्या बन गया, आरएनए बन गया, डीएनए के स्ट्रैंड पे आरएनए बन गया। अब देख लो, जिसका डायरेक्शन थ्री टू फाइव, जिस स्ट्रैंड का डायरेक्शन क्या है, थ्री टू फाइव की तरफ है, याद रखना। उसी पे क्या हो रहा है, स्ट्रैंड बन रहा है, समझ रहे हो। इसलिए इस स्ट्रैंड को बोलते हैं, ये वाला जो स्ट्रैंड हुआ जिस स्ट्रैंड पे डीएनए बना, इस वाले स्ट्रैंड को हम बोलते हैं टेम्पलेट स्ट्रैंड। क्या बोलेंगे इसको, टेम्पलेट टेम्पलेट स्ट्रैंड भी इसको बोलते हैं, इसको टेम्पलेट स्ट्रैंड बोलते हैं, ठीक है। टेम्पलेट स्ट्रैंड के बाद में अब ये वाला पार्ट में आ जाओ। अब ये, ये, ये वाला दूसरा स्ट्रैंड, दूसरा स्ट्रैंड जो होता है ये कोई आरएनए नहीं बनाता है। इस पे आप कोई आरएनए बनता हुआ देख रहे हैं? नहीं बनता हुआ देख रहे हैं। तो इसको बोलते हैं कोडिंग स्ट्रैंड। क्या बोलते हैं इसको? इसका नाम है कोडिंग स्ट्रैंड। क्यों नाम है बच्चों कोडिंग स्ट्रैंड? क्योंकि अब देखो यहाँ पे कॉम्प्लीमेंटरिटी रूल का रूल का फॉलो हो रहा है, तो इस आरएनए का सीक्वेंस और इस डीएनए का स्ट्रैंड का सीक्वेंस सेम ही होगा। किसको छोड़ के? बस खाली थाइमिन को छोड़ के, कि यहाँ पे थाइमिन होगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यूरेसिल हो जाएगा आरएनए में, तो इसका इसका सेम होगा। क्यों? क्योंकि ये डीएनए इस डीएनए का क्या होता है, ये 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 जो स्ट्रैंड है इस डीएनए का कॉम्प्लीमेंट्री होता है, समझ रहे हो? तो इसका कॉम्प्लीमेंट्री, तो इसका कॉम्प्लीमेंट्री यहाँ तैयार हो रहा है, मतलब ये और ये दोनों सेम हुआ, बस खाली इसमें यूरेसिल तो यहाँ पे थाइमिन आ जाएगा, ठीक है। तो कहने का मतलब कि जो आरएनए का जो बेस सीक्वेंस तैयार हो रहा है इसी को बोलते हैं कोड। मतलब हुआ कि डीएनए, ध्यान से, डीएनए अपने जेनेटिक इंफॉर्मेशन को आरएनए में उतार देता है ये कोड के फॉर्म में, बेस सीक्वेंस के फॉर्म में, समझ रहे हो? तो यही कोड के फॉर्म में यहाँ भी क्या हो रहा है वो देखा जा रहा है, इसलिए इसको बोलते हैं कोडिंग स्ट्रैंड। मतलब कि ये सिमिलर टू जो आरएनए बना उसी के बराबर होता है कोडिंग स्ट्रैंड, इसीलिए इसको बोलते हैं, ठीक है। चलो, कोडिंग स्ट्रैंड को सेंस स्ट्रैंड भी कहा गया बच्चों। क्या कहा गया है? सेंस स्ट्रैंड। इसको sense A C N A C sense strand भी इसको बोलते हैं, कोडिंग स्ट्रैंड को, समझ रहे हो? और टेम्पलेट स्ट्रैंड को क्या बोलते हैं? टेम्पलेट स्ट्रैंड को नॉन कोडिंग स्ट्रैंड भी बोलते हैं, और नॉन कोडिंग स्ट्रैंड, इसको नॉन कोडिंग स्ट्रैंड भी बोलते हैं। और इसका एक और नाम है anti sense strand, anti sense strand, anti sense strand इसको बोलते हैं, याद रखना। तो टेम्पलेट स्ट्रैंड क्यों बोलते हैं? टेम्पलेट स्ट्रैंड इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये टेम्पलेट जैसा काम करता है, मतलब जिसके ऊपर आरएनए का सिंथेसिस होना होता है उसको टेम्पलेट बोलते हैं, ठीक है। तो टेम्पलेट मीन्स होता है सांचा, खांच, जिसके, जिसके, जिसमें रख के कोई चीज़ बनाया जाता है, ठीक है। तो टेम्पलेट स्ट्रैंड हो गया, इसको नॉन कोडिंग स्ट्रैंड बोलते हैं और इसको एंटी सेंस स्ट्रैंड भी बोलते हैं। और ये क्या हो जाएगा, कोडिंग स्ट्रैंड हो गया, और इसको सेंस स्ट्रैंड भी कहा गया है, ठीक है। इसको बहुत बढ़िया से आप लोग समझ लीजिए। अब इसी चीज़ को ज़रा और थोड़ा डिटेल में देखेंगे। कैसे डिटेल में देखेंगे भाई, ध्यान से।
पहले देख लो, पहले क्या देखना है, द ट्रांसक्रिप्शन यूनिट, ठीक ना, the strand, the strand of DNA whose polarity, जिसकी क्या हो polarity, whose polarity is, whose polarity is from कहां से कहां तक, is 3 to 5, acts as template. कैसे एक्ट करता है, acts as template, template for transcription. Transcription मतलब RNA formation, transcription means RNA synthesis, इसको तो ट्रांसक्रिप्शन बोलते हैं, ठीक ना, ट्रांसक्रिप्शन इसको बोलते हैं आरएनए सिंथेसिस। तो 3 to 5 act as template for transcription RNA synthesis. RNA synthesis के लिए ये ट्रांसक्रिप्शन का क्या करता है, काम करता है, ठीक है, ये टेम्पलेट हो गया। अब देखो, अब आगे हम चलते हैं, कहाँ आगे चलते हैं भाई, ध्यान से। और इसी स्ट्रैंड को ये टेम्पलेट का काम किया, this strand is also known as, लिखवाए थे ना, this strand is also known as क्या चीज, एंटी सेंस और non coding strand, strand, anti sense और नॉन कोडिंग स्ट्रैंड। अब दूसरा जो होगा, दूसरा क्या हो जाएगा, द स्ट्रैंड, दूसरा क्या लिखेंगे, the strand whose polarity, whose polarity is 5 prime into 3 end is called as, उसको क्या बोलते हैं, is called as coding strand. क्या बोलेंगे उसको, कोडिंग स्ट्रैंड और सेंस स्ट्रैंड, इसको क्या बोलते हैं, और सेंस स्ट्रैंड।
क्यों? बिकॉज क्यों होगा बताया था आपको, क्योंकि इसके पास वही सीक्वेंस होगा जो आरएनए बना है नया वाला, उसमें जो सीक्वेंस है वही इसमें भी सीक्वेंस होगा। ठीक है, बता रही समझ में? देखो, because it has same base sequence, base sequence, ठीक है, लाइक आरएनए फॉर्म, जो आरएनए बना है उसी के जैसा, ठीक, बस खाली उसमें क्या होगा, यूरेसिल के जगह पे थाइमिन आ जाएगा, समझ रहे हो? चलो अब इसको जरा आकार प्रकार बना के और देख लो और अच्छे से इसको समझ लो। देखो ध्यान से, अब क्या है, ये हमने बनाया थ्री टू फाइव, ये बनाया थर्ड एंड, ये फिफ्थ एंड डीएनए का है। चलो और दूसरा क्या बना लिया, दूसरा बना लिया फिफ्थ एंड, ठीक है, तो ये थर्ड एंड हो जाएगा। अब बताओ क्या क्या यहाँ रखे, यहाँ ए से स्टार्ट करो, ए जी, हाइपोथेटिकली, ठीक ना, हाइपोथेटिकली रखते हैं, कुछ भी मान लो, मान लो अपने मन से, ए जी सी और टी, ठीक है, फिर ए जी सी और टी, और फिर क्या होगा, ए जी सी और टी। अब यहाँ क्या होगा बताओ, टी सी जी ए, फिर क्या होगा, टी सी जी ए, फिर क्या होगा, टी सी जी और ए। देख लिया, टी सी जी और ए। अब देखो यहाँ ए बॉन्ड से बंधे होंगे, ये है, इसको आप क्या बोल रहे थे, ये टेम्पलेट स्ट्रैंड है, टेम्पलेट स्ट्रैंड, और इसको क्या बोल रहे थे, ये कोडिंग स्ट्रैंड है, coding strand, coding strand मतलब कि सिमिलर टू आरएनए होना चाहिए, क्योंकि आरएनए पे ही कोड होता है, तो similar to, similar to RNA, RNA जो बना है उसके जैसा। अब देखो, अब जरा टेम्पलेट स्ट्रैंड की बात कर लें, खींचो टेम्पलेट स्ट्रैंड को। अब कोडिंग को छोड़ देना है, टेम्पलेट को मान लेते हैं। टेम्पलेट स्ट्रैंड की ये टेम्पलेट स्ट्रैंड है, ये थर्ड प्राइम है, ठीक है, और ये क्या है, फिफ्थ प्राइम है, ध्यान से। तो थर्ड प्राइम फिफ्थ प्राइम में क्या हो जाएगा, देखो ए, ए जी सी और टी, फिर ए जी सी और टी, ठीक है, और फिर ए जी सी और टी। अब इसी के ऊपर हमको बनना है आरएनए बनाना है, ठीक है ना। तो देखो बेटा आरएनए बन गया, इसके ऊपर आरएनए बना दिया, आरएनए बन गया। अब बताओ एडेनिन के जगह क्या होना चाहिए, थायमिन होना चाहिए, तो बस थायमिन के जगह पे यूरेसिल खाली मान लो, यूरेसिल होगा। और गुआनिन का कॉम्प्लीमेंट्री साइटोसिन, साइटोसिन का कॉम्प्लीमेंट्री गुआनिन, फिर थायमिन का कॉम्प्लीमेंट्री एडिनिन, फिर एडिनिन का थायमिन, तो थायमिन के जगह पे यूरेसिल डाल देना है, ठीक है। साइटोसिन, गुआनिन का साइटोसिन, फिर साइटोसिन का गुआनिन, और फिर यहाँ क्या हो जाएगा एडिनिन, ठीक। एडिनिन के बाद क्या हो जाएगा थायमिन, तो थायमिन क्या होगा यूरेसिल होगा, और फिर गुआनिन साइटोसिन, और फिर क्या गुआनिन, और फिर क्या एडिनिन। ये देख लो, यू, एक यू, दो यू और तीन यू मिला। इस तरीके से ये जो बना फाइव टू थ्री डायरेक्शन में, ये बना आपको आरएनए। इसको बोलते हैं आरएनए फॉर्म को आरएनए ट्रांसक्रिप्ट बोलते हैं। जो नया आरएनए बना है इसको कहा जाता है आरएनए ट्रांसक्रिप्ट। एक्चुअली रियल में आरएनए ट्रांसक्रिप्ट बोलते हैं, समझ रहे हो। अब देख लो ये आपका आरएनए बना। अब इस आरएनए से आरएनए के ऊपर ही क्या होता है, कोड होता है, तो इसके जैसा ये मिल रहा है, इसलिए नाम इसका कोडिंग स्ट्रैंड पड़ा है। देखो मिला लो, बस खाली यू का फर्क होगा। देखो यू, यूरेसिल जब थाइमिन है, और सी तो देखो यहाँ सी है, जी तो यहाँ जी है, ए तो देखो ए है। अब यहाँ थाइमिन है तो देखो यहाँ यूरेसिल है, यूरेसिल जब थाइमिन है, बाकी सबसे मिलेगा। सी तो सी, जी तो जी, ए तो ए, फिर यू तो यहाँ टी मिलेगा, ठीक है, सी तो सी मिला, जी तो जी मिला, ए तो ए मिला। मतलब क्या हुआ कि आरएनए पे कोड होता है और इसी आरएनए जैसा ये फाइव टू थ्री डायरेक्शन वाले किसका स्ट्रैंड का स्ट्रक्चर है डीएनए का, डीएनए के स्ट्रैंड का, इसलिए इसका नाम कोडिंग स्ट्रैंड पड़ा है। बताया समझ में?
समझ में आ गया? यस। अब देखो आरएनए का सिंथेसिस, आरएनए का सिंथेसिस जिसको ट्रांसक्रिप्शन बोलते हैं, और जो आरएनए बना उसको आरएनए ट्रांसक्रिप्ट बोलते हैं, ठीक है। इसका सिंथेसिस फाइव टू थ्री डायरेक्शन में होता है, तो ये भी लिख लो, ट्रांसक्रिप्शन अकर्स, ठीक है, transcription occurs transcription occurs from five to, जैसे डीएनए का पॉलीमराइजेशन होता था रिप्लिकेशन फाइव टू थ्री, ये भी five to three, from five to three direction, five to three direction, समझ रहे हो? चलो अब क्या होता है, एंजाइम कौन सा यूज होगा? यहाँ पे जो एंजाइम यूज होगा, जैसे वहाँ क्या था, डीएनए पॉलीमरेज यूज होता था, यहाँ पे आरएनए पॉलीमरेज यूज होगा, ठीक है। इसका पूरा नाम है डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज, ठीक है। तो the enzyme used, the enzyme used for this purpose, मतलब आरएनए बनाने के पर्पस के हिसाब से इज क्या हो जाएगा, आरएनए पॉलीमरेज। आरएनए पॉलीमरेज बोलते हैं, पॉलीमरेज, आरएनए पॉलीमरेज उसको बोलेंगे बच्चों, ठीक है, आरएनए पॉलीमरेज, ठीक है ना। चलो आगे चलते हैं। ये आरएनए पॉलीमरेज हो गया। तो आरएनए पॉलीमरेज क्या करता है भाई, अब जैसे डीएनए के स्ट्रैंड को खोलना पड़ेगा यहाँ भी, तो डीएनए के स्ट्रैंड को खोलने के लिए क्या होता था, हेलिकेज वहाँ पे यूज होता था, यहाँ पे हेलिकेज का यूज नहीं होगा, सारा काम आरएनए पॉलीमरेज करता है। तो कैसे कैसे काम होगा, सिंथेसिस कैसे होगा आरएनए का, देख लो ध्यान से। ये टेम्पलेट स्ट्रैंड है, अब मैं टेम्पलेट स्ट्रैंड बना रहा हूँ। टेम्पलेट स्ट्रैंड का ये थर्ड है और ये फिफ्थ है, ठीक है ना। यहाँ पे क्या है, प्रोमोटर साइट है ये, बाकी यहाँ पे बेस सीक्वेंस जो दिखाना है दिखा दीजिए आप, बेस सीक्वेंस जितना दिखाना है दिखा दीजिए आरएनए पे, ठीक है। प्रोमोटर है, आ, इधर क्या है, टर्मिनेटर है, इसको प्रोमोटर बोलते हैं, क्या बोलते हैं, प्रोमोटर। ये जो है प्रोमोटर साइट है, प्रोमोटर, और ये क्या है? टर्मिनेटर साइट है, पहले बताया जा चुका है आपको, टर्मिनेटर, प्रमोटर और टर्मिनेटर, ठीक है ना। अब देखो ध्यान से, अब इस प्रमोटर के पास आरएनए पॉलीमरेज जो होता है, आरएनए, इसका पूरा नाम क्या है आरएनए पॉलीमरेज का, लिख दे रहे हैं आरएनए पॉलीमरेज, इसको बोलते हैं डीएनए डिपेंडेंट। क्या बोलते हैं? डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज, ठीक ना। तो इसको बोलेंगे DNA dependent, DNA dependent RNA polymerase, DNA dependent RNA polymerase इसको बोलते हैं, ठीक है, डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज। तो आरएनए पॉलीमरेज जो होता है, आरएनए पॉलीमरेज, इसमें एक फैक्टर होता है sigma factor. It has, it is having a sigma factor. Enzyme है, एंजाइम में बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, प्रोटीन होते हैं, तो इसमें एक फैक्टर होता है सिग्मा फैक्टर। कौन? आरएनए पॉलीमरेज का sigma factor, sigma factor, sigma factor यहाँ पे जाके क्या हो जाएगा? प्रमोटर साइट से अटैच हो जाएगा। जैसे ही सिग्मा फैक्टर अटैच होगा तो ये बस initiation, initiation start, sigma factor attach हो जाएगा और आरएनए पॉलीमरेज क्या करेगा? डीएनए का जो डबल स्ट्रैंड था उस डबल स्ट्रैंड को खोल भी देगा, ऐसे ऐसे खोल देगा, देखो ये खोल भी देगा, यहाँ आरएनए का सिंथेसिस होगा, इस पे सिंथेसिस नहीं होगा दूसरे पे, ठीक है। तो दोनों काम ही करता है। तो सिग्मा फैक्टर गेट्स अटैच्ड, ये कहाँ अटैच होगा? अटैच्ड विथ प्रोमोटर साइट। ये प्रोमोटर साइट से क्या होगा? अटैच होगा sigma factor. Sigma factor gets attached with promoter site. Promoter site से सिग्मा फैक्टर क्या होगा? अटैच होगा मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है ना। और डीएनए हेलिक्स को ओपन करने का काम आरएनए पे क्या करता है? Also opens DNA helix. DNA helix को भी यही खोलता है, तब ना टेम्पलेट बनेगा, उस पर काम होगा, आरएनए बनेगा फिर। चलो, और इसका क्या काम है? इसका काम है आरएनए मतलब कि राइबो न्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट, उसको जोड़ना, तब ना बेस सीक्वेंस बनेगा, समझ रहे हो। तो इसका एक काम और क्या है? काम है पॉलीमराइजेशन का भी। It acts as It acts for polymerization of RNA chain. RNA chain का पॉलीमराइजेशन का भी ये काम करता है, समझ रहे हो? आरएनए चेन के पॉलीमराइजेशन का क्या काम करेगा, ये काम करेगा, ठीक है ना। ये है, इसको मिटाएं इसको, चलो इसको मिटाया। जब इसको मिटा दिया बच्चे सब, अब ऐसे करते करते देखो आरएनए का पॉलीमराइजेशन होना शुरू हो गया। तो आरएनए पॉलीमराइजेशन क्या हुआ, आरएनएपी, देखो आरएनएपी, आरएनए पॉलीमरेज, आरएनए पॉलीमरेज, ठीक है, एड्स, एड्स राइबोन्यूक्लियोसाइड या राइबोज न्यूक्लियोसाइड भी बोल सकते हैं आप, ठीक है, Ribonucleoside triphosphate, triphosphate, triphosphate as substrate या रॉ मटेरियल एज सबस्ट्रेट, ठीक है, उसको ऐड करता है। And finally release, finally release क्या करेगा, ठीक, release as two phosphate group, two phosphate, क्यों? क्योंकि भाई न्यूक्लियोटाइड में तो एक ही फॉस्फेट से काम चलता है ना, तो दो को निकाल देगा ट्राइफॉस्फेट में से, two phosphate group, two phosphate group. जैसे ध्यान से देखो, समझने की जरूरत है, क्या समझना है भाई इसमें, क्या है बच्चों, डिफरेंट डिफरेंट टाइप का, जैसे सपोज करो गुआनोसिन, राइबो गुआनोसिन मतलब राइबोज गुआनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ये ट्राइफॉस्फेट ये जुड़ा, तो ऐसे ही क्या होगा, राइबोज साइटिडिन होगा, साइटिडिन ट्राइफॉस्फेट होगा, और ऐसे क्या होगा, राइबोज एडिनाइलेट ट्राइफॉस्फेट, एडिनोसिन, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट हो जाएगा, समझ रहे हो। इसी तरीके से राइबोज यूरिडीन ट्राइफॉस्फेट होगा। अब इसमें से हमको क्या जोड़ना है, मतलब बोलते हो ना कि ये जो डीएनए में या आरएनए में, आरएनए में जो ये सीक्वेंस है ऐसे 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 ए जी ए यू जी सी का ए यू जी सी, ठीक है, यू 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 ए, मान लो कि ऐसा है, तो ये सब किस फॉर्म में जुड़ते हैं, मतलब यही तो आरएनए, नया आरएनए का फॉर्मेशन हुआ। तो एडेनिन जो देखो, एडेनिन क्या हुआ, ये एडिनोसिन नाइट्रोजनस बेस है, प्लस ये बैकबोन में क्या है, पेंटोज शुगर फॉस्फेट, तो ये जो देख रहा है ये मोनोफॉस्फेट। तो ट्राईफॉस्फेट में से दो फॉस्फेट निकलेगा और एक पेंटोज शुगर, एक मोनोफॉस्फेट और एक नाइट्रोजनस बेस बच जाएगा, समझ रहे हो। तो ऐसे ऐसे करके जुड़ता है, तो इन्हीं सब का यूज होता है, आरएनए पी इन्हीं सब का यूज कर, करता है आरएनए पॉलीमरेज, ठीक है। यहाँ पे जोड़ता जाएगा और दो फॉस्फेट को निकालेगा, अब मोनोफॉस्फेट, राइबोज शुगर और एक बेस बचेगा, सब में वही चीज़ होता जा रहा है, समझ रहे हो। और कैसे फाइव टू थ्री डायरेक्शन में सिंथेसिस होता है, बता रही समझ में, फाइव टू थ्री डायरेक्शन में क्या होता है, सिंथेसिस होता है, ठीक है ना। चलो इसके बाद अब ऐसा करते करते आरएनए पॉलीमरेज जो है, आरएनए पॉलीमरेज ऐसा करते करते अब पहुंचता है कहाँ, फाइनली टर्मिनेटर, टर्मिनेशन एंड पे पहुंचता है, टर्मिनेटर साइट पे। देखो ये आरएनए पॉलीमरेज, आरएनए पॉलीमरेज भी यहाँ है, उसको पीले वाले से बना दे रहे हैं, सिग्मा फैक्टर तो है ही, और आरएनए पॉलीमरेज यहाँ है। अब आरएनए पॉलीमरेज क्या होगा, अब चला जाएगा टर्मिनेटर साइट पे। टर्मिनेटर साइट पे जाने के बाद अब इसमें एक होता है रो फैक्टर, क्या होता है, रो फैक्टर होता है, रो ऐसे, ये रो फैक्टर है। रो फैक्टर क्या करेगा, वहाँ से आरएनए ट्रांसक्रिप्ट को हटा देगा, पूरे सिस्टम को स्विच ऑफ कर देगा, समझ रहे हो। तो क्या हो जाएगा, finally, finally RNAP reaches at terminator end, terminator end, समझ रहे हो, टर्मिनेटर एंड में क्या होगा, फाइनली पहुंचेगा, and its rho factor R H O, rho, rho factor, ठीक ना, switches off the process of transcription, the process of transcription, ठीक है, उसको ये करता है। अब देख लो, ये जो सिग्मा फैक्टर है और रो फैक्टर है, ये एक्चुअली इन प्रोकैरियोट्स होता है, प्रोकैरियोट्स। यूकैरियोट्स में अदर फैक्टर होता है। यूकैरियोट्स में क्या होगा? यूकैरियोट्स में अदर फैक्टर्स होते हैं, मतलब फैक्टर्स होते हैं लेकिन दूसरे ढंग का होता है, अदर फैक्टर्स, समझ रहे हैं? तो ऐसे क्या हो जाएगा, ट्रांसक्रिप्शन होगा। जब ऐसे होगा तो जो आरएनए बना उसको आरएनए ट्रांसक्रिप्ट बोलते हैं। और आरएनए ट्रांसक्रिप्ट जो होता है वो काफ़ी हाईली सेंसिटिव होता है, हाईली अनस्टेबल होता है। वैसे ही यदि रह जाए बनने के बाद, मतलब कि एक आरएनए का सिंथेसिस हुआ और आरएनए का सिंथेसिस हुआ और ऐसे ही वो सेलुलर मशीनरी में रह जाएगा, तो सेल के एंजाइम्स जितने होते हैं वो सब उसको ब्रेक कर देगा। तो उस आरएनए को क्या करना होता है, प्रोसेसिंग करना होता है। तो जब प्रोसेसिंग करना हुआ, इसका मतलब जो आरएनए बना एकदम प्राइमरी है, समझ रहे हो? इसलिए जो न्यूली फॉर्म्ड आरएनए ट्रांसक्रिप्ट होता है उसको प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट भी बोलते हैं। तो newly form, newly formed RNA is known as primary transcript. क्या बोलेंगे उसको? प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट बोलते हैं, प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट, उसको प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट बोलेंगे, ठीक है। It is known as primary transcript, समझ गए? प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट इसको बोलते हैं। और ये प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट क्या होता है? हाईली सेंसिटिव होता है। Primary transcript is highly sensitive, highly sensitive, ठीक। सेंसिटिव मतलब कि unstable, unstable. Therefore, therefore specially in eukaryotes, किसमें? यूकैरियोट्स में, प्रोकैरियोट्स में नहीं। Specially in eukaryotes, eukaryotes it has to pass through processing. इसको प्रोसेसिंग के थ्रू क्या करना पड़ता है, इसको पास करना होता है। It has to pass through processing, इसमें प्रोसेसिंग होगा। प्रोकैरियोट्स के आरएनए को प्रोसेसिंग करने की जरूरत नहीं है, क्यों? क्योंकि उसमें न्यूक्लियस नहीं है। एक यूकैरियोट में न्यूक्लियस जहां वेल डिफाइंड बाउंड्री है न्यूक्लियस का, समझ रहे हो, उसका एटमॉस्फेयर, न्यूक्लियस का इन्वायरमेंट और साइटोप्लाज्म का एकदम डिफरेंट इन्वायरमेंट होता है, समझ रहे हो। तो वहाँ पे सेंसिटिव हो जाता है क्योंकि न्यूक्लियस के अंदर ये बन रहा है और उसको आना है साइटोप्लाज्म में वर्क करने के लिए, तो साइटोप्लाज्म के एंजाइम उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, तो उसमें प्रोसेसिंग होगा। लेकिन बैक्टीरिया में, प्रोकैरियोट्स में तो न्यूक्लियस नाम का जगह कोई डिमार्केटेड प्लेस तो होता नहीं है, उसका साइटोप्लाज्म बिल्कुल एक जैसा सब, सब जगह रहता है, साइटोप्लाज्म न्यूक्लियोप्लाज्म जो भी बोलो सब तो एक जैसा रहता है, इसलिए वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रोसेसिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है ना। तो देख लो अब ध्यान से, उस प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट को, यूकैरियोटिक प्राइमरी ट्रांसक्रिप्टो क्रिप्ट को कौन कौन से प्रोसेसिंग की ज़रूरत पड़ती है। अब देख लो क्या है कि ये डीएनए है, अब डीएनए के बाद क्या हो जाएगा, इधर प्रमोटर रीजन था, उधर टर्मिनेटर रीजन था। देख लो ये प्रमोटर रीजन और ये टर्मिनेटर रीजन, ठीक है। अब यहाँ पे स्ट्रक्चरल जीन, तो ये डीएनए का पार्ट हो गया, ठीक है, ये डीएनए स्ट्रक्चरल जीन, चलो ये भी स्ट्रक्चरल जीन, ठीक है। और सर आप तो तीन बनाए थे, चलो इसको भी मान लिया स्ट्रक्चरल जीन, लेकिन ये स्ट्रक्चरल जीन बिल्कुल लगातार हो कोई जरूरी नहीं है, एक हो जाए। अब इसके बाद क्या हो जाएगा, ये बाकी डीएनए का सीक्वेंस बेकार रहेगा। अब यहाँ एक स्ट्रक्चरल जीन है, ठीक है, बाकी फिर बेकार, फिर यहाँ एक है। अब देख लो तो क्या होगा, अब इसमें क्या होगा, इससे जो आरएनए बनेगा मेरे प्यारे बच्चों, आरएनए इससे जो बनेगा कैसा बनेगा, देखो ये आरएनए बना, तो इसमें जो आरएनए बना ऐसे, ये जीन है, क्या है, gene A, gene B, gene C, gene D और जीन ई। आप लोगों को बता चुका हूँ कि जीन क्या है, वो कुछ नहीं, डीएनए का ही सीक्वेंस है ये मॉडर्न ज़माना में, ठीक है। वो पहले एलील फैक्टर क्या क्या बोला जाता था वो सब भूल जाओ। जीन मतलब डीएनए, सीधी सी बात। डीएनए मतलब मीनिंगफुल सीक्वेंस ऑफ डीएनए जो कोई एक पर्टिकुलर फंक्शन करता हो, ठीक है। अब देखिए तो यहाँ जो हुआ, अब पोर्शन ए का ये क्या है, ट्रांसक्राइब्ड पार्ट है, ए का, ए का है ना ट्रांसक्राइब पार्ट ए, और ये बी का है ट्रांसक्राइब पार्ट, ये बी का है, और ये चलो इसको सी का मान लो। लेकिन ये वाला पोर्शन तो बेकार है बेटा, ये वाला पोर्शन क्या है, इसका भी आरएनए बन गया है, कोई काम नहीं। ये डी का है, डी का चलो ये है, फिर ये वाला क्या है, इतना पोर्शन बेकार हो गया क्योंकि यह, ये तो जीन है नहीं, बेकार है। और फिर ये पोर्शन ई का है आरएनए। तो ये जो आरएनए बना जिसमें जीन का भी ट्रांसक्रिप्शन है और जो बेकार डीएनए है जिसका कोई काम नहीं है उसका भी ट्रांसक्राइब फॉर्म है, उसका भी ट्रांसक्राइब फॉर्म है, समझ गए। तो ये जो बना इसको हम बोलते हैं actually H N R N A, H N R N A, H N R N A मतलब प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट जो हुआ इसको एच एन आर एन ए भी कहा जाता है, ठीक है। एच एन आर एन ए और primary transcript, primary transcript, primary transcript को एच एन आर एन ए भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एच एन आर एन का मतलब हुआ heteronuclear R N A, heteronuclear RNA, heteronuclear RNA इसको बोलते हैं, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ हेटेरोन्यूक्लियर आरएनए का मतलब? It contains both non functional part of DNA, ठीक है, और functional part. It contains the RNA of, ठीक है, non functional part of DNA और फंक्शनल पार्ट दोनों कंटेन कर रहा है। तो जो नॉन फंक्शनल पार्ट है उसको बोलते हैं एक्सॉन। क्या बोलते हैं इसको? इसको एक्सॉन्स बोलते हैं, E X O N S, exons, ठीक है। और जो फंक्शन, सॉरी, ये इंट्रॉन्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इंट्रॉन्स। कहाँ लिखे हैं? ये देखो, ये, ये, ये जो गोला घेरा हुआ है, दो ठो गोला घेरा, एक्चुअली इनको बोलते हैं इंट्रॉन्स। क्या बोलते हैं? इंट्रॉन्स। इंट्रॉन्स क्या है? ये नॉन फंक्शनल, नॉन फंक्शनल, ठीक है, ट्रांसक्राइब्ड यूनिट, ट्रांसक्राइब्ड पार्ट, ठीक है। और ये जो है जीन वाला पार्ट जो हुआ, ये जो ए डी एन ए जो है, ए का जो आरएनए बना और जीन बी का जो आरएनए बना, जीन बी का जो आरएनए बना है, ठीक है, जीन सी का जो आरएनए बना है, जीन सी का जो आरएनए बना है, ठीक है, और जीन डी का जो आरएनए बना है, समझ रहे हो, जीन डी का जो आरएनए बना है, ये डी का, जीन ई का जो आरएनए बना है, ठीक है, ये सभी को हम क्या बोलते हैं, इनको बोलते हैं एक्चुअली एक्सॉन्स। ये क्या है, ये सब एक्सॉन्स हैं, एक्सॉन्स, ये सब एक्सॉन्स है। ई भी बना लो, ई भी, ई का भी जो पार्ट है वो भी एक्सॉन कहलाएगा। तो एक्सॉन्स क्या होते हैं, ये फंक्शनल पार्ट होते हैं। क्या होते हैं एक्चुअली, यही फंक्शन होते हैं, फंक्शन करते हैं, फंक्शनल पार्ट होता है, ठीक ना, फंक्शनल पार्ट। तो एक तो एक्सॉन और इंट्रॉन दोनों कंटेंट किए हुए हैं, समझ गए, और दूसरा एक्सॉन इंट्रॉन कंटेंट किए हुए हैं, और दूसरा डर क्या है कि सेल का एंजाइम किल कर सकता है उसको, समझ रहे हो। तो दो दो प्रोसेसिंग होता है, एक ऐसा प्रोसेसिंग कुछ ऐसा कर दे जिससे कि सेल का सेलुलर एंजाइम उसके ऊपर अटैक ना कर सके, तो उसको बोलते हैं कैपिंग एंड टेलिंग, मतलब आगे में कैप पहना देना और पीछे में टेल पूंछ लगा देना, तो इसकी वजह से एंजाइम अटैक नहीं कर पाता है। और दूसरा इसको बोलते हैं स्प्लिसिंग, मतलब जो फंक्शनल पार्ट को काट देना, फंक्शनल पार्ट को अलग कर देना और नॉन फंक्शनल पार्ट को हटा देना, उसको स्प्लिसिंग बोलते हैं, और फिर सबको जोड़ना, ठीक है। तो दो प्रोसेसिंग इसमें होता है, हेट्रोजीनस आरएनए, एचएनआरएनए बोलेंगे, ये क्या बोलेंगे, HNRNA, HNRNA undergoes, undergoes through two types of processing. एक क्या होता है, एक को बोलते हैं splicing, S P L I C I N G, splicing. Splicing क्या होता है बच्चों, स्प्लिसिंग का मतलब है, स्प्लिसिंग का मतलब होता है कि रिमूवल ऑफ, रिमूवल ऑफ क्या चीज भाई, किसका removal, removal of non functional, non functional मतलब कि introns, introns part of H N R N A, जिसको प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट बोलते हैं, ठीक है। और दूसरा tailing and capping, tailing and capping, tailing और कैपिंग भी, समझ रहे हो। अब देख लो, एच एन आर एन का नॉन फंक्शनल पार्ट हटा दिया सपोज करो, और फंक्शनल पार्ट रहने दिया, H N R N A का बच्चों क्या हुआ, अब नॉन फंक्शनल पार्ट को हटा दिया। देखो अब यहाँ पे क्या है, ए का ट्रांसक्राइब्ड फॉर्म है और बी का भी है और क्या है, सी का भी है और फिर क्या है, डी का भी है और क्या है, ई का है। ये देख लो, ई का हो गया। अब बाकी इंट्रॉन को हटा दिया, मतलब ए का ट्रांसक्राइब्ड फॉर्म, ए से रिलेटेड आरएनए, बी से रिलेटेड आरएनए, जीन सी से रिलेटेड आरएनए, जीन डी से रिलेटेड आरएनए, जीन ई से रिलेटेड आरएनए, सब आ गया। तो इसको बोलते हैं कंप्लीट एक्सॉनिक पार्ट हो गया, जुड़ गया। अब इस, इसकी क्या किया गया, मतलब स्प्लिसिंग। ये क्या हुआ, इसी को बोलते हैं स्प्लिसिंग, इसी को बोलते हैं स्प्लिसिंग, यही स्प्लिसिंग है, समझ रहे हो। अब इस स्प्लिसिंग में क्या किया गया, कैप, अब कैपिंग कर दिया गया, ठीक है, कैपिंग और टेलिंग। तो इसमें क्या किया जाएगा, कैपिंग और टेलिंग करेंगे, टेलिंग। तो कैप और टेल जब पहना दोगे तो कैपिंग टेलिंग पहनाने के बाद ये देखो कैपिंग और यहाँ पे टेलिंग ये कर दिया। ये क्या है, ये फाइव इंड है इसका, ये क्या है, थर्ड इंड होता है। क्यों, क्योंकि डीएनए के थर्ड इंड और फाइव वाले पे बन रहा है, थ्री फाइव पे बन रहा है। तो ये भी क्या फाइव इंड और ये भी क्या थर्ड इंड, ये भी फाइव इंड और ये भी क्या थर्ड इंड। तो मतलब क्या हुआ, कैप जो होगा वो फाइव इंड पे होगा और टेल जो होगा कहाँ होगा, थर्ड इंड पे होगा। याद रखना, कैप जो होगा ये पूछा जाता है, कैप किस इंड पे होगा, फाइव इंड पे, और टेल कहाँ होगा, टेल जो होगा वो थर्ड इंड पे होगा, ठीक ना, थर्ड इंड पे। इस तरीके से कैपिंग और स्प्लिसिंग, कैपिंग टेलिंग और स्प्लिसिंग के द्वारा जो बना एच एन आर एन ए का मॉडिफाइड फॉर्म, इसी का अब नेम है एम आर एन ए। एम मतलब मैसेंजर आर एन ए होता है, मैसेंजर आर एन ए, इसी को बोलते हैं एम आर एन ए। बच्चों क्या बोलते हैं, this is known as M R N A. M R N A मतलब मैसेंजर आर एन ए। क्यों मैसेंजर आर एन ए होता है? एक्चुअली डीएनए जीन का मैसेज इसी में जेनेटिक कोड के फॉर्म में कैप्चर होता है।
ये जेनेटिक कोड के फॉर्म में डीएनए का मैसेज ले जाता है कहाँ पे, फंक्शन वाले साइट पे, और वहाँ पे प्रोटीन बना के दिखवाता है, दिखाता है। मतलब डीएनए अपने आप को एक्सप्रेस करता है प्रोटीन सिंथेसिस करवा के। क्यों? क्योंकि या तो एंजाइम बनाएगा नहीं तो प्रोटीन बनाएगा, तो एंजाइम ही तो प्रोटीन ही होता है। मतलब डीएनए क्या करेगा, प्रोटीन बनवाएगा। तो प्रोटीन कैसे बनेगा, वो अपना जो मैसेज है वो आरएनए के अंदर, खास करके एमआरएनए के अंदर, वो कोड के फॉर्म में डाल देता है। कोड मतलब बेस सीक्वेंस के फॉर्म में, ठीक है। तो ये इसीलिए इसको मैसेंजर आरएनए बोलते हैं। यही मतलब डीएनए का मैसेज कैरी करके ले जा रहा है, ठीक। अब कैपिंग और टेलिंग करने से एंजाइम का कोई इफेक्ट इसके ऊपर नहीं होगा। तो क्या लिखेंगे, due to capping and tailing, due to capping and tailing enzyme, cellular enzyme, cellular enzyme can not affect, cellular enzyme affect नहीं करता है, can not affect the mRNA, can not affect the RNA form, जो आरएनए बना उसको इफेक्ट नहीं करता है, समझ रहे हो। अच्छा, तो कैपिंग में, कैप में कैपिंग कैसे होगा आखिर, क्या कैप में ऐसा चीज़ डाला जाएगा? तो कैप जो होता है, याद रखना, कैप किसका बना होता है, कैप, कैप कंटेंट्स, क्या कंटेंट करता है भाई, कंटेंट्स मिथाइलेटेड गुआनिन, क्या कंटेंट्स मिथाइलेटेड गुआनिन ट्राइफॉस्फेट, ये कंटेंट करता है, समझ रहे हो। मतलब यहाँ पे गुआनिन जो होता है वो प्रेजेंट होगा, मिथाइलेटेड गुआनिन ट्राइफॉस्फेट यहाँ पे प्रेजेंट होगा। और टेल के पास क्या होगा, टेल के पास पॉली ए, खाली ए ए एडेनिन का पॉली ए टेल होता है, क्या होता है, पॉली ए, समझ रहे हो, नियर अराउंड 200 से 300, ठीक ना। ए ए ए कितना होगा, 200 से 300 के नंबर, मतलब कि टेल में देखोगे तो टेल वाले पोर्शन में ए ए ए ए जुड़ा रहेगा, 200 से 300 ए ए जुड़ जाएगा, समझ रहे हो। तो टेल ये बनता है, कैप 5 एंड और टेल 3 एंड, याद रखना इस चीज़ को। तो ये हुआ।
और इसके बाद क्या होगा बच्चों, इसके बाद जो होगा हम लोगों का कि आरएनए पॉलीमरेज कितने तरह का होता है, ठीक है, ये तीन तरह के होते हैं आरएनए पॉलीमरेज। कितने तरह के? RNA polymerase are of three types. कितने टाइप्स के होंगे? Three types. देखो आरएनए पॉलीमरेज कितने होते हैं? आरएनए पॉलीमरेज एक वन होता है, ठीक है, एक होता है क्या, आरएनए पॉलीमरेज टू होता है, और एक क्या होता है, आरएनए पॉलीमरेज क्या होगा, थर्ड होगा। आरएनए पी वन टू थ्री, समझ रहे हो? ये वन क्या बनाएगा, it forms R RNA, ribo मतलब जो आरएनए राइबोसोम में होता है, राइबो आर, आर मतलब ribosomal RNA, R for ribosomal, इसको क्या बोलते हैं, ribosomal RNA, ribosomal RNA. तो राइबोसोम, अब राइबोसोम में क्या क्या होता है, देखो राइबोसोम में स्मॉल और लार्जेस्ट सब यूनिट होता है। तो इसमें जो आरएनए प्रेजेंट होगा वो आरएनए ट्वेंटी एस आरएनए प्रेजेंट होता है, twenty S R RNA, और कितना eighteen S R RNA, और एक five point eight S R RNA होता है। एस मतलब स्वेडबर्ग यूनिट होता है, एस सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट, सेंट्रीफ्यूज करा के और सेडिमेंट करा के देखा, देखा गया, उसका कोफिशिएंट है ये, ठीक है। अच्छा, आरएनए पॉलीमरेज टू ये क्या करेगा, ये फॉर्म करता है जो अभी लंबा चौड़ा बताया एच एन आर एन ए को, किसको, एच एन आर एन ए को। और आरएनए पॉलीमरेज किसको बनाता है, T R N A, T R N A को बनाएगा और एस एन आर एन ए को, ठीक है, मतलब small nuclear R N A, nucleus के अंदर प्रेजेंट होता है स्मॉल न्यूक्लियर आरएनए, समझ रहे हो। इन सबको क्या करता है ये, बनाता है। और एक five S R N A को, किसको बनाता है ये, five S R N A को, ठीक, इसको बनाता है। तो ये हुआ आपका आरएनए ट्रांसक्रिप्शन के बारे में, ठीक है। Thank you, आज बस इतना ही, बाकी अगले क्लास में देखेंगे, ठीक है, कोई नए टॉपिक को लेके आते हैं उस समय, ठीक है बच्चों, थैंक यू, ओके।